तो यार क्या आपके मन में भी bsnl port को लेके बहुत सारे सवाल उमड़ रहे हैं? तो ये वीडियो खास आपके लिए, इस वीडियो को पूरा देखते रहिए, क्योंकि आज आपके ही द्वारा पूछे गए बहुत सारे सवालों को मैंने पिक किया है। कमेंट बॉक्स में ढेर सारे सवाल पूछे गए थे जिसको मैंने पिक किया है और उन सवालों का जवाब देने की इस वीडियो में मैंने कोशिश की है। तो कैसे यार आप सब भाई लोग, I hope कि आप सभी अपनी लाइफ बहुत अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। और जैसा कि आपने वीडियो का टाइटल देख लिया होगा या फिर थंबनेल में देख लिया होगा, पढ़ लिया होगा, तो आज मैंने आपके बहुत सारे कमेंट, जो कि मैंने एक पिछली वीडियो जिसमें मैं बताया था कि मेरे क्या अनुभव रहे हैं bsnl port के बाद, उस चीज़ को मैंने शेयर किया था और आपने खूब प्यार दिया उस वीडियो में और ढेर सारे कमेंट किए और ढेर सारे सवाल पूछे। तो मुझे लगा कि क्यों ना उन सारे सवालों का जवाब एक ही वीडियो में हम दे देते हैं, तो इसलिए जो है मैंने यहाँ पर ये वीडियो लेकर आ रहा हूँ आप सभी के सामने। तो ज़रूर से इस वीडियो को पूरा देखिए। और यहाँ पे मैंने बहुत सारे कमेंट जो है पिक कर लिए हैं वन बाय वन। और एक हमारे भाई भी है, इस वीडियो को जरूर से देखिए अगर आप देख रहे हैं तो। एक हमारे भाई है जिन्होंने प्रॉपर जो है काफ़ी लोगों को गाइड किया है, तो उनका नाम भी हम शाउट आउट करने वाले हैं। तो चलिए बने रहिए इस वीडियो में आगे तक और देखिए कहीं आपका भी यहाँ पे नाम आए और आपको भी शाउट आउट मिले तो ज़रूर से कमेंट करके बताइए। और साथ में ये भी बताइए कि आपके तरफ ठंड कितनी पड़ रही है। भाई मुझे तो बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है, बाकी आप बताइए आपकी तरफ कितना ठंड लग रहा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो भाई पहला जो क्वेश्चन है वो पूछा है यहाँ पर श्यामल भाई ने, और श्यामल जी ने पूछा है कि कितना दिन लगा पोर्ट होने में। तो बेसिकली श्यामल भाई मैं आपको बताना चाहूँगा कि पोर्ट होने में अप्रॉक्स तीन दिन लगते हैं, जिसमें से आपका शनिवार और रविवार नहीं गिनना है आपको। वर्किंग डेज होते हैं सोमवार से शुक्रवार, तो उन दिनों को लेकर तीन दिन लगते हैं। और अगर आप अदर स्टेट के हैं तो आपको सात दिन का समय जो है लगता है। ये भी हमारे भाई ने एक कमेंट किया था, उसके द्वारा मुझे ये चीज़ पता चला, वरना मुझे तीन दिन वाला ही पता था। तो आपको ये जानकारी दे दूं कि तीन दिन अप्रॉक्स लगेंगे पोर्ट होने में, लेकिन अगर आप शुक्रवार को करा रहे हो तो शायद आपको थोड़ा लॉन्ग टाइम तक वेट करना पड़े, क्योंकि फ्राइडे और सैटरडे जो है वो थोड़ा सा ऑफ चलता है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास जो कमेंट आया है वो है कि भाई सुजीत कुमार की तरफ से यहाँ पर कमेंट आया और कमेंट में लिखा हुआ है, यानी कि प्रश्न आया है, यहाँ पर सवाल पूछा गया कि अविनाश भाई पोर्ट करने के बाद बिना टेली वेरिफिकेशन का ही सिम एक्टिवेट दिखा रहा है और नेटवर्क नहीं है, नो सर्विस। आ, तो सबसे पहले तो यार देखो, मेरा जब पोर्ट हुआ, पहली बात तो ये कि जो मेरा एयरटेल वाला सिम था जब मैंने पोर्ट कराया तो उसका नेटवर्क बंद हो गया तीन दिन के बाद, और उसके बाद जो है वो वो वाले सिम में जो है एक्टिव हुआ, वहाँ पे टावर तो दिखा रहा था और टेली वेरिफिकेशन करने की मुझे कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ी। जी हाँ, टेली वेरिफिकेशन नहीं करना पड़ा मुझे तो। और रही बात ये जो है, आप जहाँ से सिम लेकर आए वहाँ पर जाकर आप एक बार ज़रूर से पूछिए कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। हो सकता है कि उस टाइम पे टावर ना रहा होगा, कुछ भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो इस तरीके से देखिए प्रॉपर आपने सिम को अच्छे से फिट वगैरह किया है ना, वो भी आप अपने मोबाइल में देख लीजिए और प्रॉपर आपको टावर आने लगेगी। वैसे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, फिर भी आप एक बार जो है वो कंफर्म कर लीजिए जहाँ से आपने सिम लेकर आए हैं तो।
ओके, अगला सवाल हमारा फिर से यहाँ पर श्यामल भाई ने ही पूछा हुआ है। वो बोलते हैं कि उनके सिम के टावर तो दिखा रहा है बट उनको कॉल एंड इंटरनेट जो है वो नहीं आ रहा है। तो भाई मैं बताना चाहूँगा कि आपको कॉल और इंटरनेट नहीं आ रहा है क्योंकि शायद हो सकता है कि आपने एफआरसी नहीं कराया होगा। तो सबसे पहले जाकर आपको फर्स्ट टाइम रिचार्ज जो है कराना होता है। जब भी आप अपना पोर्ट कराते हो नंबर को, तो सबसे पहले आपको जाना है, जैसे ही टावर दिखाने लगे तो आपको जाना है और सबसे पहले अपना एफआरसी कराना है। तो एक बार एफआरसी करा के देखिए तो ज़रूर से आपको कॉल एंड इंटरनेट होने लग जाएंगे। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है रॉयल भाई की तरफ से और ये पूछते हैं कि ब्रदर कितना खर्चा हुआ फुली पोर्ट में। देखो मैंने पहले भी अपने अनुभव वाले वीडियो में बता दिया था कि मैंने जब पोर्ट किया तो मुझे मात्र वहाँ पे बीस रुपये बोला गया था पोर्टिंग का चार्जेस, लेकिन आ, क्योंकि हमारा रिलेशन अच्छा है शॉप वाले के साथ इसलिए वहाँ पे उन्होंने फ्री में पोर्ट कर दिया ओनली फॉर एफआरसी। अब यहाँ पर एफआरसी के जो प्राइस है वो अलग-अलग सर्कल में अलग-अलग है। कई लोगों को सौ रुपये में ही दो जी दो महीने का जो है वो वैलिडिटी के साथ दो G B per day data unlimited calling मिल रहा है। मेरे तरफ जो है वो टू फिफ्टी रुपीज़ में एफआरसी हो रहा है। तो एफआरसी के चार्जेस अलग-अलग सर्कल या अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग हैं, तो ये चीज़ जो है आपको पता करना पड़ेगा। तो ओनली मुझे तो एफआरसी का कॉस्ट आया है, और अगर आप केरल से हैं तो फिर आपको तो फ्री में पोर्ट में हो रहा है, तो F R C plus twenty rupees आप ऐड कर लीजिए, उतना ही कॉस्ट आपको आने वाला है। इसका जवाब तो प्रॉपर जो रिटेलर्स हैं वही आपको दे पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देवांग देवांग भाई पूछते हैं कि सर महाराष्ट्र में स्टार्ट हो गया B S N L four G in Jalgaon region. जी हाँ, यहाँ पे काफ़ी लोगों ने पूछा था कि जो मुंबई एंड मतलब महाराष्ट्र और ऐसा समथिंग बताया था, दिल्ली में एम टी एन एल है। सो यहाँ पे उन्होंने बताया कि जलगांव से अगर आप हैं, कोई देख रहे हैं वीडियो को, तो आपको बताना चाहूँगा कि वहाँ पे BSNL का फोर जी जो है वो आ गया है। तो बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन भाई। यहाँ पे मैंने कुछ ऐसे भी कमेंट पिक किए हैं जिन्होंने कुछ इन्फॉर्मेशन दिया है। आगे चलते हैं, यहाँ पे है रिया पाउल, और रिया पाउल जी पूछते हैं कि I also port in BSNL but my network is not so on, what I do, please give me suggestion. तो यहीं पर यही बोलना चाहूँगा कि क्या आपने पोर्ट कराने के बाद तुरंत तो सिम नहीं लगा लिया, आपको कम से कम तीन दिन वेट करना है। पहले आपका पुराना सिम बंद होगा, उसके बाद आपका ये वाला सिम चालू होगा, ठीक है। तो ये आप पहले कंफर्म कर लीजिए, और अगर आपको ये हो गया है फिर भी टावर नहीं आ रहा है तो एक बार अपने रिटेलर से ज़रूर से कॉन्टेक्ट कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं यहाँ पर रोशन कुमार। तो भाई यहाँ पे शाउट आउट मुझे जो देना था वो रोशन कुमार भाई को ही देना था, और thank you so much Roshan Kumar भाई, जिन्होंने बहुत सारे कमेंट्स को रिप्लाई दिया है, काफ़ी लोगों को गाइड किया है, तो उसके लिए बहुत बहुत बधाई के पात्र हो। तो आपके लिए बहुत बड़ा शाउट आउट यहाँ पर बनता है। और रोशन भाई यहाँ पर पूछते हैं कि मैंने भी Jio to BSNL port करा लिया और सौ रुपये में दो जी बी, तो देखिए इन्होंने सौ रुपये में जो है इनको मिल रहा है साठ दिन के लिए दो जी बी पर डे, और इन्होंने बस बताया है, जानकारी दी है, ठीक है। तो इनको रखना इसीलिए मुझे इंपॉर्टेंट लगा क्योंकि इन्होंने बहुत सारे कमेंट का रिप्लाई दिया है, एज अ मॉडरेटर इन्होंने काम किया, तो thank you so much Roshan भाई। और आगे चलते हैं, यहाँ पर सोमनाथ भाई हैं, और सोमनाथ भाई यहाँ पर देख सकते हो बोला है कि मैंने भी पोर्ट किया लास्ट वीक अभी तक दो तीन एम बी पी एस स्पीड मिल रहा है थ्री जी में, waiting for four G launch. बिल्कुल भाई देखिए फोर जी के लिए तो काफ़ी लोग हैं और सितंबर 2022 तक फोर जी कब तक आएगा इसके ऊपर मैं अलग वीडियो लेकर आने वाला हूं। तो बिल्कुल फोर जी आएगा और थ्री जी में अगर इतना स्पीड भी दे रहा है तो नेट सर्फिंग के लिए that is good. और आगे चलते हैं, यहाँ पे अगला बोलते हैं टेक टू टॉक, और इन्होंने बोला कि भाई मैंने न्यू सिम लिया है एंड uh, मैंने दो सिम के एक डिवाइस में यूज़ कर रहा हूँ, पर जब से मैंने bsnl का सिम लिया है तब से मेरे फ़ोन का बैटरी ड्रेन बहुत जल्दी जल्दी हो जाता है। आपके साथ भी ऐसा को क्या हुआ है, प्लीज़ कोई बताना। सो भाई हमारे साथ कोई बैटरी ड्रेन का इशू यहाँ पर देखने को नहीं मिला है। मे बी ये हो सकता है कि आपके डिवाइस का ही कुछ प्रॉब्लम हो, तो एक बार अपना डिवाइस भी जो है आप या बैटरी भी जो है वो आप चेक करा लीजिए, मे बी ये इशू आ सकता है। बाकी हमारे साथ तो ऐसा कोई इशू नहीं है कि bsnl sim लगाने के बाद बैटरी जो है जल्दी जल्दी ड्रेन हो रही हो। अगला यहाँ पर चलते हैं और नागार्जुना भाई बोलते हैं कि sir I have B S N L four G SIM but I can't use internet on that SIM. Okay, could you please tell me how to solve that network symbol fine but net. सबसे पहले तो भाई I think आपको ए पी एन सेट करने की ज़रूरत है। जी हाँ, एक्सेस पॉइंट जो है वो आपको सेट करना पड़ेगा। तो एक बार कंफर्म कर लीजिए कि आपके मोबाइल में एक्सेस पॉइंट जो है वो सेट है कि नहीं है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि बाय डिफ़ॉल्ट सेट होके आता है लेकिन कभी-कभी सेट नहीं हो पाता। तो एक बार चेक कीजिए कि ए पी एन सेटिंग में जाकर कि आपका ए पी एन सेट है कि नहीं है। यहाँ पर एक और सवाल पूछ रहे हैं कि sir B S N L one nine seven four four seven का रिचार्ज प्लान बताओ होगा या नहीं। तो देखिए बिल्कुल होगा, लेकिन एफ आर सी उस पर है कि नहीं ये मुझे नहीं पता, लेकिन हो जाएगा, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद बोलते हैं मोहम्मद इरफान शायद इनका नाम है, और ये बोलते हैं कि आ, भाई आ, मेरे सिम में नेटवर्क ही नहीं आ रहा है, क्या करूं। तो भाई मेरे अभी एक और आंसर दिया कि भाई आप पोर्ट कराने के तुरंत बाद जो है वो सिम मत लगाइए, थोड़ा वेट कीजिए। जब आपका पहला सिम डीएक्टिवेट होगा यानी कि उसमें टावर दिखाना बंद करेगा, तीन दिन के बाद आपको सिम लगाना है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। अगला चलते हैं यहाँ पे अक्षय करके है, उन्होंने बोला है कि B S N L three G पे यूट्यूब थ्री सिक्सटी पे क्वालिटी बफरिंग होता है कि नहीं? बिल्कुल भी नहीं, मुझे तो कोई बफरिंग नहीं दिखा है, बस हाँ थोड़ा सा लोड होने में टाइम होता है, then उसके बाद जो आफ्टर जो प्ले होगा वो बहुत ही स्मूथ प्ले हो रहा है। मुझे तो ऐसा कोई भी बग या इशू देखने को नहीं मिला है या बफरिंग जो है। ठीक है, अगला है आ, मेरे गांव में टावर चालू नहीं करते, टावर की देखभाल करने को कोई नहीं आता, डीजल बेच लेते हैं bsnl के बाद। तो बिल्कुल भाई अगर bsnl वाले आप सुन रहे हो तो डीजे सुनील की बात सुन लीजिए, क्योंकि उनके गांव में टावर तो है लेकिन देखभाल कोई नहीं कर रहा है और जो डीजल भी बेच दे रहे हैं। तो bsnl तक ये बात बिल्कुल पहुंचाइए उनके कस्टमर केयर में, या आप लिखित जो है वो उनके जो हेड ऑफिस होते हैं वहाँ पे आप कंप्लेन कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप कर सकते हैं। और चलिए हम लोग बात करते हैं यहाँ पे, मैं भी छत्तीसगढ़ से हूँ भाई, तो दानेश्वर भारती जी बोलते हैं तो भाई हाँ बहुत लोग पूछे कि मैं कहाँ से हूँ, तो जी हाँ मैं भी जो है वो छत्तीसगढ़ से ही हूँ।
और आगे चलते हैं, लाइट कटने के बाद नेटवर्क मिलता है bsnl का, ये क्वेश्चन है। देखिए लाइट कटने के बाद bsnl का नेटवर्क मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये डिपेंड करता है कि आपके टावर के पास जो डीजल वाला जनरेटर है वो लगा है कि नहीं लगा है। काफ़ी जगह लगा नहीं होता और जैसे ही टावर मतलब कि जब बिजली कटती है तो जो है टावर भी चला जाता है। और यहाँ पर एक अगला बोलते हैं कि वी जी जी करके आए हैं, भाई कोई ज़्यादा तारीफ़ नहीं हो गया bsnl का, तो बिल्कुल भी नहीं भाई, जितना तारीफ़ करे उतना ही कम है। अगला सवाल आता है क्रेजी एक्स वाई जी शॉर्ट्स की तरफ से, वाह, और ये बोलते हैं कि भाई आपके ख्याल से कौन सा सिम बेस्ट होता है, प्लीज़ रिप्लाई। तो मेरे हिसाब से अगर बजट में देखोगे एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए, तो अभी के हिसाब से जिस तरह के रिचार्ज बढ़ा हुआ है और अगर हमको नेट सर्फिंग करनी है और नॉर्मल कॉल में बात करना है तो bsnl बेस्ट है, अगर आप में प्रॉपर थ्री जी या फोर जी नेटवर्क आ रहा है तो। अगला सवाल है मोहम्मद अशफाक का, और ये बोलते हैं भाई अगर bsnl sim चोरी हो जाए तो वही नंबर को कैसे हासिल करें। बिल्कुल आ, मैंने इनको रिप्लाई भी दिया है कमेंट में, और मैं यही बोलना चाहूँगा कि अगर आपका कोई भी bsnl का नंबर चोरी होता है या कोई भी नंबर चोरी होता है, ऐसा bsnl का ही नहीं, तो सबसे पहले पुलिस में जो है एक एफ आई आर आपको दर्ज कराना है। एफ I R दर्ज कराने के बाद आपको जो है उसका जो फोटोकॉपी है वो जो है वो रिटेलर को देना है, सिम रिटेलर को, और वो आपका पहला वाला सिम जो है ब्लॉक कराएंगे और सेम नंबर में आपको दूसरा सिम जो है स्टार्ट करके देने वाले हैं। तो अब आगे चलते हैं। आ, ये <laughs> आ, नंद कुमार जी का बहुत ही अच्छा कमेंट आया था कि वो सीधा सीधा जो है वो आ, मोदी जी के ऊपर ही चढ़ गए और बोले कि सर ऑफर से क्या होगा, हमारे बिहार में मधुबनी ज़िला में कोई और कई ज़िलों में नेटवर्क काम नहीं करता है। मैं प्रधानमंत्री जी से कहना चाहूँगा कि इस नेटवर्क को जितना जल्दी हो सके आप चालू करा दीजिए, वरना 2024 को आपको बहुत भारी पड़ेगा। तो देखो यार इसमें मोदी जी क्या करेंगे, ठीक है, ये नेटवर्क कंपनीज़ है, यहाँ पे संचार मंत्री के ऊपर ये चीज़ें होती हैं और बहुत बड़ा देश है और बहुत छोटे छोटे गांव हैं, तो सब जगह पहुंच रहा है धीरे धीरे। और वैसे भी भाई जिस हिसाब से आप बता रहे हो तो बिल्कुल आप नेट तो प्रॉपर यूज़ कर पा रहे हो, लेकिन आपका जो गीला शिकवा है वो bsnl से है, तो बिल्कुल आप, आपका जो है वो ज़रूर से सुना जाएगा और <laughs> जल्दी से जल्दी इस पर काम किया जाएगा। नेक्स्ट हम लोग कमेंट लेते हैं मिस झारिया से, ये आ, सिम नहीं खरीदते। देखिए लोग ये सिम क्यों नहीं खरीदते, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो बहुत आ, सारे ऐसे कमियां रही हैं पिछले कई सालों से, या फिर बोल सकते हो कि एक निगेटिविटी फैली हुई है bsnl के नाम से, और वो चीज़ अब धीरे धीरे दूर होगी जब 4G आते जाएगा। क्योंकि क्योंकि बा, बाकी कंपनी क्या करती है कि देखिए हम लोग काम करते हैं मेड इन इंडिया पे, bsnl चाहता है कि जितना भी पार्ट्स हो सारा मेड इन इंडिया हो, लेकिन बाकी कंपनी जियो एयरटेल भी वो फॉरेन से ही इंपोर्ट कर लेते हैं चीज़ें और सभी जगह डिस्ट्रीब्यूट करके टावर्स में लगा देते हैं। इसके ऊपर मैं स्पेशल वीडियो लेकर आने वाला हूँ। तो कहीं ना कहीं वो पिछड़ापन के कारण से जो है लोग इस चीज़ को नहीं, लोगों को अपडेटेड रहना पसंद है लोगों को, लेकिन कहीं ना कहीं अब जब प्राइस बढ़ा है तो लोगों को स्विच करना पड़ा है bsnl की तरफ से, है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मेरे यहाँ ओनली टू जी चलता है भाई, एनी आइडिया? थ्री जी अगर आपको चलाना है तो मैं आपको बता दूं कि आप जाइए नेटवर्क प्रेफरेंस में, और नेटवर्क प्रेफरेंस में जाकर आप जो है वो ओनली थ्री जी जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। अगला सवाल हमारे पास जो कि बहुत ही कॉमन सवाल है और ये आता है कि B S N L 4G कब लॉन्च होगा, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि BSNL का 4G सितंबर 2022 तक पूरा पूरा चांसेस है आने के, आ, क्योंकि देखिए ये आ, जो चीज़ें होती है ना, ये हार्डवेयर इंस्टॉलेशन बहुत बड़ी काम है, ठीक है। ये ऐसा नहीं है कि एक सॉफ्टवेयर को कोडिंग करनी है और कोडिंग करके अपडेट कर देना है, ऐसा कोई खेल नहीं है, ठीक है। इसमें पूरा का पूरा हार्डवेयर लगता है और अपनी जो इंडिया है ना, मेड इन इंडिया चीज़ें जो है प्रोड्यूस कर रही है, टावर में जो भी रिक्वायरमेंट होने वाली है, क्योंकि ये हार्डवेयर अपग्रेड है। और ऑल ओवर द इंडिया इतने सारे गांवों में, इतने सारे शहरों में हार्डवेयर अपडेट करना that is थोड़ा सा बड़ा काम है और इस हो जाएगा,
बिल्कुल हो जाएगा, उसमें डाउट नहीं है। आप खुद देखिए, फाइबर कनेक्शन 2-3 सालों से मैं बिछते देख रहा था, तब अब जाकर
फाइबर पर सभी जगह पहुंच पाया है फाइबर कनेक्शन। तो चीज़ें टाइम लगती हैं अपग्रेड होने में, खासकर सॉफ्टवेयर वाली चीज़ें तो बहुत जल्दी अपग्रेड हो जाती है, बट 4G ऐसा नहीं है, ठीक है। वहाँ पे पूरा हार्डवेयर इंस्टॉलेशन करना पड़ता है, चीज़ें वहाँ पर लगानी पड़ती हैं, तो उसमें थोड़ा सा टाइम तो लगता ही है। चलिए आगे बात करते हैं। अगेन अनिशूर भाई का वही सवाल, पिछला जो है वो मिलिट्री मिलिट्री करके आए थे, उनका भी वही सवाल था, सेम सवाल। आगे चलते हैं, आकाश भाई पूछते हैं सर ये 3G plan है। देखिए बिल्कुल भी 3G plan नहीं है, जो भी प्लान मैंने बताए हुए सारे के सारे 4G plans है। और अगर आप 4G में तो 4G में भी वर्क करेगा, 3G में है तो 3G में वर्क करेगा, 2G में भी वर्क करेगा। आगे चलते हैं, BSNL port करने के बाद कितना फर्स्ट रिचार्ज करना है, तो मैंने पहले ही बताया एनएनजी का सवाल है। तो देखिए मैंने पहले ही बोला कि अलग-अलग सर्कल में अलग-अलग जो है वो यहाँ पर चार्जेस होते हैं। किन्हीं किसी जगह पे जो है वो ये ढाई सौ रुपये है जैसे कि मेरे तरफ, और किसी किसी जगह में सौ रुपये है, कहीं कहीं फ्री में भी हो रहा है। ओके, तो नेक्स्ट एक आते हैं अजय ब्लॉग से, भाई मिर्ज़ापुर से हैं, और ये बोलते हैं कि भाई कहाँ कहाँ पर है मिर्ज़ापुर में भी फोर जी। सो भाई मुझे तो आ, इसका बिल्कुल भी आइडिया नहीं है, because मैं छत्तीसगढ़ से हूँ और मिर्ज़ापुर मिर्ज़ापुर में है। So I have no idea बिल्कुल। यहाँ पर अगर कोई मिर्ज़ापुर वाले पढ़ रहे हैं तो भाई के कमेंट को रिप्लाई ज़रूर से दे देना। अगला है रॉयल भाई यहाँ पर बोलते हैं रॉयल आदिवासी, फोर जी कब होगा? नो डाउट मैंने आंसर कर दिया है इस वीडियो में, सो कोई बात नहीं। अंजन अनजान साहू यहाँ पर है और ये बोलते हैं भैया आप सीजी में कहाँ से हो? मैं महासमुंद, मैं राजनांदगांव डिस्ट्रिक्ट से हूँ भाई, आपको ऐसे भी मैं रिप्लाई में बता चुका हूँ। मनोज चौहान जी बोलते हैं भाई कौन सी जगह रहते हो? अगेन छत्तीसगढ़ में रहता हूँ। और अगेन है आ, हमको बता दो यूपी मिर्जापुर में भी चल रहा है। I don't know भाई, अगेन <laughs> मैं डबल डबल कमेंट ले लिया। ओके बोई पाई यहाँ पर बोलते हैं आ, मैं सोच रहा हूँ BSNL port, सोचने का नहीं भाई कर डालने का, ठीक है। अगला है भाई BSNL दिल्ली में कब आएगा? I don't I have no idea bro इस चीज़ को लेकर, क्योंकि एमटीएनएल है, मुझे जैसे पता चला दिल्ली एंड मुंबई में, सो मुझे आइडिया नहीं है कि कब तक आएगा, लेकिन आ जाएगा आई I think.
आगे चलते पवन कुमार बोलते हैं गूगल पे एक्टिवेट नहीं हो रहा है, तो इसके ऊपर मेरी वीडियो आ चुकी है। upi सर्विस अगर आप यूज़ नहीं कर पा रहे तो ज़रूर से मेरा पिछला वीडियो देखिए, जहां पे आप एक्टिवेट कर पाएंगे। करना कुछ नहीं है, वापस से आपको रजिस्टर करना है। रीज़न क्या है वो ऐसा हो जाता है, वो भी सब मैंने वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है। सतीश भाई कहते हैं कि मेरे में ई का साइन आ रहा है, तो देखो यार इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, जाओ ओनली थ्री जी, थ्री जी में सेट करो प्रीफरेंस में, शायद आपको एच प्लस का साइन आने लग जाए। आगे चलते हैं, सूरज भाई बोलते हैं सर जी लाइव वीडियो चलते हैं। बिल्कुल चलते हैं भाई, और मैं तो कोशिश करने वाला हूं कि इस बार जब लाइव आऊं तो BSNL 3G से आप सभी के सामने लाइव आऊं। और भाई BSNL network very bad, तो ये अपनी अपनी प्रेफरेंस है रवि कुमार भाई, BSNL नेटवर्क अच्छा भी है बुरा भी है, so no doubt. Crazy gamer बोलते हैं भाई BSNL की सिम लोकल रिचार्ज की दुकान पर जाके ले सकते हैं क्या प्लीज़? हाँ बिल्कुल, BSNL की सिम आपको लोकल रिटेलर्स के पास ही जो है मिलने वाली है, उसमें नो डाउट कोई दिक्कत नहीं है। कुणाल भाई बोलते हैं मेरे BSNL का सिम में ड्यूरिंग कॉल में नेट नहीं चलता, इसका कोई सॉल्यूशन बताओ। तो भाई देखिए मैंने पहले ये चीज़ बोला था, ये चीज़ ओकेजनली होती है, कभी नेट चलता है कभी नहीं चलता। 4G रहता तो जी हाँ आप एक बार वोल्टी का जो है वो एक्टिव करके रखिए अगर 4G है तो। बाकी आ, ये ऑप्शन मैंने पहले ही बोला था कि कॉल में कई कई मोबाइल में कई मोबाइल में ऐसा होता भी है, अगर पुराना मॉडल का होगा तो कभी न चल भी सकता है नहीं भी चल सकता, तो इसमें कोई कह नहीं सकते क्योंकि हार्डवेयर भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये लास्ट कमेंट था जो कि कुणाल भाई का था। तो इस तरीके से मैंने प्रॉपर वे में कोशिश किया कि BSNL पोर्टिंग को लेकर जितने भी आपके सवाल थे उसका जवाब देने की कोशिश करूं। और I hope कि you enjoyed this video and comment करके अगर कोई भी सवाल हो तो ज़रूर से पूछिएगा। एंड uh, मैं आपको मिलने वाला हूं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए वेट कीजिएगा और हो सके तो इस वीडियो को धमाकेदार लाइक कर दीजिएगा। और तब तक के लिए thank you so much.